मैं पंकज यादव आप सभी लोगों का एक बार फिर से इस चैनल में स्वागत करता हूं। इस वीडियो में बताया गया धमनी एवं शिरा में अंतर, तो आइए बारीकी से समझते हैं।
प्रिय छात्रों, अब मैं आपको बताऊंगा धमनी तथा शिरा में अंतर। तो सबसे पहले हम धमनी के बारे में समझ जाते हैं, मतलब समझ लेते हैं, और उसके बाद शिरा के बारे में हम आपको समझाएंगे। अगर धमनी और शिरा दोनों समझ जाएंगे तो एक साथ धमनी और एक साइड शिरा लिख दीजिएगा, दोनों में अंतर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आइए सबसे पहला हमारे पास है धमनी रुधिर को हृदय से अन्य अंगों व ऊतकों में ले जाती है। ठीक है दोस्तों, यानी रुधिर का मतलब खून, रुधिर का मतलब क्या हुआ, खून, ब्लड। ठीक है दोस्तों, सेकंड हमारे पास है धमनी की भित्ति मोटी व अधिक लचीली होती है, यानी धमनी की जो भित्ति होती है, भित्ति मतलब सतह। ठीक है दोस्तों, उसके सतह, जैसे इसका इस दीवार की भित्ति या सतह कौन हुआ, तो ये जैसे बोर्ड का सतह ये हुआ, ठीक है, ये सतह पे हम लिख रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो धमनी की जो भित्ति यानी सतह मोटी व अधिक लचीली होती है। ठीक है दोस्तों, तीसरा में मैंने लिया कि सभी धमनियों में शुद्ध रुधिर बहता है, लेकिन फेफड़ा में जाने वाली प्लोमनरी प्लमनरी धमनी या महाधमनी में अशुद्ध रुधिर बहता है। ठीक है दोस्तों, जब हम दिल के बारे में बताए थे, हृदय के बारे में, तो फेफड़ा में जाने वाली धमनी का नाम क्या था, महाधमनी। महाधमनी कहिए या प्लोमनरी धमनी कहिए। ठीक है दोस्तों, तो लेकिन फेफड़ा में जाने वाली प्लोमनरी या महाधमनी में अशुद्ध रुधिर बहता है। ठीक है दोस्तों, याद रखना। चौथा हमारे पास है धमनी गुलाबी तथा चटक लाल रंग की होती है। धमनी का रंग कैसा होता है, तो ये धमनी जो होता है ना, गुलाबी तथा चटल चटक लाल रंग की होती है। ओके दोस्तों, और पांचवा में हमारे पास है धमनियों में रुधिर का लगभग पंद्रह प्रतिशत भार जमा रहता है। मतलब समझिए, यानी धमनी जो होता है ना, उसमें जो ब्लड जो होता है वो पंद्रह प्रतिशत भार जमा रहता है। किसका, तो हमारे बॉडी के ब्लड का। तो हमारे बॉडी में ब्लड कितना है, तो ब्लड है पाँच से छः लीटर, है ना। तो पाँच से छः लीटर जो ब्लड है ना, उस ब्लड का पंद्रह प्रतिशत भार हमेशा जमा रहता है किसमें, तो धमनी में। ठीक है दोस्तों, I hope कि धमनी के बारे में समझ गए होंगे दोस्तों। आइए दोस्तों, अब हम शिरा के बारे में समझते हैं। प्रिय छात्रों, अब मैं बताऊंगा आपको शिरा के बारे में। तो आप देख सकते हैं, चलिए शिरा के बारे में हम जान लेते हैं। यहाँ लिखा गया कि शिराएं अंगों व ऊतकों से रुधिर को हृदय की ओर ले जाती है। कहने का मतलब देखिए, उसमें धमनी क्या था कि हृदय से रुधिर को क्या करता था, अंगों व ऊतकों तक ले जाता था, लेकिन इसमें उल्टा हो गया। शिरा क्या करता है, अंगों व ऊतकों से वापस हृदय की ओर ले जाती है। ठीक है दोस्तों, याद रखना। दूसरा दूसरा हमारे पास है कि शिरा की भित्ति पतली व लचीली होती है, उसकी जो सतह होती है पतली व लचीली होती है। तीसरा हमारे पास है सभी शिराओं में अशुद्ध रुधिर बहता है। इसमें देखिए, इसमें क्या है, सभी शिरा में कौन सा रु, रुधिर बहता है, यानी रक्त यानी खून बहता है, तो अशुद्ध रुधिर बहता है। लेकिन प्लोमनरी शिरा यानी महाशिरा, ठीक है, तो प्लोमनरी शिरा कहिए या फिर महाशिरा कहिए, ठीक है। तो प्लोमनरी शिरा में शुद्ध रुधिर बहता है। अब उसमें भी था क्या कि धमनी में भी था एक प्लोमनरी धमनी जिसे महाधमनी कहते हैं, और इसमें भी प्लोमनरी, लेकिन इसमें क्या है, प्लोमनरी शिरा है, उसमें प्लोमनरी धमनी था, ठीक है दोस्तों। तो प्लमनरी में शुद्ध रुधिर बहता है, याद रखना, ठीक है दोस्तों। चौथा हमारे पास है शिरा नीले बैंगनी रंग की होती है, यानी शिरा का जो कलर होता है ना, नीले तथा बैंगनी रंग की होती है। पांचवा हमारे पास है शिराओं में हर समय कुल रुधिर का लगभग चौंसठ प्रतिशत भाग जमा रहता है। कहने का मतलब हमारे जो बॉडी में ब्लड है उस ब्लड का कितना प्रतिशत भाग जमा रहता है, तो चौंसठ प्रतिशत भाग हमेशा जमा रहता है, ठीक है दोस्तों। I hope कि इसके बारे में समझ गए होंगे दोस्तों। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, तो आप इस तरह से शिरा और धमनी अलग अलग करके लिख करके आप इसका अंतर निकाल सकते हैं, ठीक है दोस्तों।
आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक्स कमेंट सब करना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।